शिव मंदिर में जलब इशेक के बाद निकाली कलशियात्रा नमस्कार मैं हूँ अनुश्का और आप देख रहे हैं एचेट चैस हरियाना नियूज तासा कप्रों में आपको बताते कि फरुख नगर खंट के काउं फाजिल पूर बादी में जहां वीरवार को शिवडात्री के महुसब पर बाबा प्याओ वाला प्रांगन ने भजन कीतन कायोचन किया गया भजन संधिया में रिवाडी से पहुँची मास्टर रूचन की सलसन पाजी ने अपने मधुर भजनों से मंदिर प्रांगन को मत्रिमाई कर दिया वहीं समात सीवी सुनुयादव ने सभी कावडियों के समान में भुरेनाथ की प्रतिमा प्यज की सुबह होते बबा कलश यात्रा कायोचन किया गया यह कलश यात्रा गाओं के प्राचीन बाबा प्याओ वाला मंदिर से चल कर ठोल नगाड़े इवं दीजे कि मत्रजनों के साथ गाओं की परिक्रमा करते हुए जो हड़ वाले श्रीक्रिष्न मंदिर पर से भुरेनाथ मंदिर में पहुँची इस यात्रा में काफी सुभागित महिनाओं ने कलश उठाया कलश्यात्र संपनोनी के उपरांद प्राजीन बाबा प्याउ वाला मंदिर में हवन यग एवं मंद्रों चारण के उपरांद रुप्रारे कायुचिन किया गया जिसमें लोगों ने बड़ी संख्या में भुरे नात का अश्रवाद लेकर प्रसाथ प्रहन किया इस मौके पर सरपंच दिनीश कुमार मंदर कमिटी अधिक्ष अशोर कुमार सुरेंडर से हैं धर्मेंद्र बनेश से हैं नवल से हैं कैप्टन इश्वर से हैं सुधीर कुमार अनिल हंसराम बलबान से हैं जोकिंदर से हैं रामिहर से हैं समाचिवी सुम्यादव केला देवी स साविद्री देवी, किशना देवी, भगोती, लाली देवी बसंपून सत्सन मनली मौधूल रही। आई आपको दिखाते हैं गाउं फाजल पुर्बाद्री की कलश यात्रा की छांगिया। ट्रहे हम दाई एक टाम डाल offensive की की का स dranahren साब भूले हैं क्रना गाजय को दोको पूगले झाले धलते हैं आपको देफे हम आद Ini का की कि अल्सी की बसाति सकते हैं सावलै नापको देवी, पनीज लूटी को दोने के ज्ल्सी कि अजले हूल fellows कर दो कर दो दो कि टिक बढूंगा है बाड़ कि बड़ques जड़ कोडिए, बाड़ किए. हमाड़ किए लाफ घर कुट हम मड़िछ है bekommt। खम हाव कि लाश बड़ कि लाव किllenी घंदे मड़ित लाए कर दूए गूए